Hello friends, welcome to my channel designer Rajani. तो आज मैं आपको इस वीडियो में navratri special blouse cutting बताऊंगी, वो भी बहुत सरल तरीके से। बस आप वीडियो को एंड तक देखना। तो मैंने इसके लिए ये वन मीटर फैब्रिक लिया है। तो सबसे पहले मैं इसको अपने सीने के साइज के हिसाब से इसको सेट कर लेना है। तो मेरी चेस्ट है उसके हिसाब से मैंने दस इंच पे इसको सेट किया है। तो इसको अच्छे से सेट कर लेना है आपको। तो मैंने दस इंच पे रेडी रखा है इसको और टोटल लेंथ है वो इसकी चौदह इंच है।
क्योंकि क्योंकि
तेरह पे मेरा कंप्लीट लेंथ है और एक इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है। तो मैं सबसे पहले इसकी शोल्डर की लेंथ करूँगी। तो मेरी शोल्डर है वो चौदह इंच की है, आधा इंच मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। तो चौदह इंच पे कंप्लीट करूँगी और जो नेक की चौड़ाई है वो ढाई इंच पे मैं रखूँगी और वन इंच हाफ ऊपर से शोल्डर की तरफ नीचे से ड्रॉ करना है ताकि शोल्डर पे खिंचाव ना आए इस तरीके से। अब मैं यहाँ से शोल्डर की जो आर्म की लंबाई है वो लूँगी सात इंच पे और इस तरीके से मैं एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लूँगी। अब यहाँ से मैं हाफ इंच अंदर की तरफ एक निशान लगाऊंगी जो मैं फ्रंट पार्ट की आर्म होल की कटिंग करूँगी इसके लिए, और मैं इस तरीके से इसको राउंड शेप दे दूंगी अंदर की तरफ। तो ये फ्रंट पार्ट का आर्म होल है। बैक पार्ट के लिए मैं वन इंच का बाहर की तरफ मार्क करूंगी इस तरीके से, और ये बैक पार्ट का आर्म होल है। तो इस तरीके से आर्म होल रेडी हो गया। अब अब मैं इसकी चेस्ट की चौड़ाई लूँगी तो मैं साढ़े आठ पे इसको मार्क करूँगी और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लूँगी मैं। और इसकी तेरह इंच पे है और वन इंच मैं एक्स्ट्रा लूँगी। इस तरीके से मैं साढ़े सात पे कमर की लेंथ लगाऊंगी। तो इस तरीके से ये मेरी कटिंग कंप्लीट हो गई। ये जो शोल्डर है इस हिसाब से कट करना है जैसे मैंने मार्क किया है। अब जो नेक की चौड़ाई है वो तो मैंने ढाई इंच पे रखी है और इसकी लंबाई भी मैंने ढाई इंच से रखी है फ्रंट पार्ट की। तो मैं फ्रंट पार्ट को अलग कट कर लूँगी इस तरीके से। अब पहले मैं नेक को कट करूँगी और फिर आर्म होल को जो मैंने शेप दी है अंदर की तरफ हाफ इंच पे उस तरीके से कट कर लूँगी मैं इसको। तो ये मेरे फ्रंट पार्ट का कटिंग कंप्लीट हो गया। अब सबसे पहले मैं इसके टक्स के निशान लगाऊंगी। तो मैं साढ़े तीन इंच पे यहाँ पे टक्स पे निशान लगाऊंगी और ऊपर से मैं साढ़े नौ पे इसको मार्क करके एक सीधी लाइन नीचे से ड्रॉ कर दूंगी। अब यहाँ से मैं दो इंच पे आगे की तरफ एक मार्क लगाऊंगी। इस तरीके से जैसे ब्लाउज के फोर टक्स लगाते हैं उसी तरीके से मैंने इस पे भी लगा दिए हैं। अगर आपको इसकी फुल स्टिचिंग देखना है तो मेरे वीडियो पे जाके देख सकते हो मेरे चैनल पे। तो ये कंप्लीट हो गया। इस मार्क पे अपने को स्टिचिंग करनी है और ये मेरा बैक पार्ट हो गया। बैक पार्ट की नेक में बहुत कम रखूँगी क्योंकि मुझे एकदम नेक की की चौड़ाई और लंबाई दोनों एकदम छोटी चाहिए, क्योंकि मुझे साइड से चेन लगाना है, इसलिए एकदम बंद नेक बनाना है मुझे। अब मैं इसके बाजू की कटिंग करूँगी। तो बाजू की कटिंग के लिए मैं इसकी जो लंबाई है, चौड़ाई है वो तो आठ इंच पे रखूँगी और इसकी लंबाई है दो इंच पे मैं नीचे की तरफ मार्जिन लगाते हुए इसकी लंबाई को मैं मार्क करूँगी। तो मैंने साढ़े बाईस पे इसको कंप्लीट रखा है और पाँच इंच पे मैंने इसकी चौड़ाई रखी है। अब मैं इन पार्ट को मिला दूँगी और फिर इसकी कटिंग कर लेना है। तो ये बाजू की कटिंग कंप्लीट हो गई है। एंड हाफ इंच अंदर की आर्म होल है। तो सबसे पहले हम इसकी कटिंग करते हैं। तो कटिंग करने के लिए जिस जिस जगह पे हमने मार्क किया है वहाँ पे हमको इसको स्टिच कर लेना है। जो भी टक्स लगाए हैं हमने वहाँ पे अपने को मार्क कर लेना है फ्रंट पार्ट के। इस तरीके से हमें अच्छे से स्टिच कर लेना है।
तो ये फोर टक्स की स्टिचिंग कंप्लीट हो गई। ये मेरा फ्रंट पार्ट तो कंप्लीट हो ही गया। अब इसके बैक पार्ट की भी हम जो एक टक्स लगाते हैं वो मार्क करेंगे। वो मैं साढ़े तीन पे निशान लगाऊँगी और पाँच इंच की लेंथ रखूँगी मैं मार्किंग की। इस तरह से मैं इसको दोनों तरफ से सेट कर लूँगी और यहाँ पे मैं स्टिच कर दूँगी इसको। इस तरीके से मैंने इसको स्टिच कर दिया है। अब हमें इसके शोल्डर को जॉइन करना है दोनों के बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट के। तो इसको शोल्डर को जॉइन करना है हमें इस तरह से। मैं दो बार स्टिच करती हूँ ताकि सिलाई अच्छे से आए। अब मैं इसकी बाजू की आगे से फोल्ड करूँगी, मतलब बाजू को फोल्ड करना है आगे से। जिस तरीके से आप बाजू रखना चाहते हैं उस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं। तो मैं सिर्फ इसको इतना ही फोल्ड करूँगी। इस तरीके से दोनों बाजू रेडी हो गई है। अब इनको शोल्डर से अटैच करना है, मतलब आर्म होल पे इनको अटैच करना है। तो इस तरीके से मैं इसको रखूँगी, बैक पार्ट को और फ्रंट पार्ट को दोनों को अलग-अलग स्टिच करेंगे। तो इसके लिए मैं सबसे पहले बीच में इसको पिन की सहायता से स्टिच कर लूँगी और इस तरीके से इस आर्म होल को बाजू से अटैच कर लूँगी।
और जो आगे मैंने फ्रंट पार्ट में हाफ़ इंच एक्स्ट्रा कट किया था तो मैं इस वाले में भी, बाजू में भी हाफ़ इंच एक्स्ट्रा कट करूँगी ताकि आगे झोड़ ना आए बाजू में, दोनों बाजू में करना है आपको। इस तरीके से मैंने ये सिलाई कंप्लीट कर ली है। दोनों बाजू रेडी करनी है आपको। ये बाजू रेडी हो गई। इसी तरीके से इस बाजू को भी स्टिच कर लेना है। तो ये बाजू रेडी हो गई मेरी। अब इसको मैं सबसे पहले नॉर्मल स्टिच कर लूँगी साइज़ के अकॉर्डिंग। तो मैं बाजू से स्टार्ट करूँगी स्टिच करना। जो मेरी चौड़ाई है वो साढ़े चार इंच पे है, तो मैं साढ़े चार पे निशान करके इसको फिट, फिटिंग कर लूँगी। अभी मैं इसको फुल फिटिंग नहीं कर रही क्योंकि अभी मुझे इसके नीचे से फोल्डिंग करनी है ब्लाउज के। तो इस तरीके से एक वन साइड ही मैं क्या करूँगी, सबसे पहले कट स्टिच करूँगी। अब मैं इसकी जो नीचे से लेंथ है वो मैंने तेरह इंच की रखने के बाद वन इंच को मैं फोल्ड कर लूँगी इस तरह से। इस तरह से मैंने इसको फोल्डिंग कर लिया है। अब मैं इसकी बाजू को फिर से फिटिंग कर लूँगी इस तरफ से। दोनों को सेम करना है तो इन दोनों निशान को मिलाकर मैं इसको भी स्टिच कर लूँगी। मुझे सिर्फ आर्म तक ही, यानी आर्म से थोड़ा सा नीचे करके ही मुझे यहाँ पे सिलाई कर लेनी है, क्योंकि मुझे नीचे तो चेन लगाना है, इसलिए मैं इसको लेंथ के हिसाब से रख दूँगी। तो मेरी कमर अट्ठाईस इंच पे है और बाकी का मैं इस चेन को लगाने के लिए एक्स्ट्रा फैब्रिक को स्टिच नहीं करूँगी। अब सबसे पहले मैं इसको यहाँ पे निशान करने के लिए इसको फोल्ड कर लूँगी दोनों तरफ से। आप अपनी साइज के अकॉर्डिंग आप उसको स्टिच कर सकते हैं।
तो मैंने मेरे साइज़ के अकॉर्डिंग पहले ही देख लिया है, क्योंकि बाद में फिटिंग नहीं होती। पहले ही इसको फिटिंग कर ले, कर लेना है आप लोगों को, ताकि फिर चेन लगाने में आसानी हो। तो इस तरीके से मेरी फिटिंग के साइज़ के अकॉर्डिंग हो गया है। अब मैं इसकी चेन को स्टिच करूँगी। तो इस तरीके से बराबर करके इसको चेन को आपको स्टिच कर लेना है। इस तरह से बिल्कुल सेम आसान तरीके से लगा सकते हैं आप। तो ये मैंने चेन लगा के कंप्लीट कर दिया इस पार्ट को। अब मैं इसके नेक को पाइपिंग से ड्रॉ करूँगी। तो मैंने इसके लिए रेड कलर का फैब्रिक लिया है और फैब्रिक को मैंने पाइपिंग के हिसाब से कट कर लिया है। तो मैंने दो पार्ट कंप्लीट कर लिए और इनको जॉइंट करना है। ये डेढ़ इंच का फैब्रिक लिया है मैंने। तो इस तरीके से मैं इसको रखूँगी, थोड़ा सा कट करके इसको अंदर की तरफ से नहीं, बाहर की तरफ से इसको फोल्ड करना है ताकि अंदर से हम इसको फोल्ड कर सके। इस तरीके से अपने को ये सिलाई लगा लेनी है चारों तरफ से नेक किस बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट के नेक को। तो ये पाइपिंग की वन साइड सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब मैं इसको अंदर की तरफ से फोल्ड कर दूंगी इस तरीके से। बिल्कुल बारीक पाइपिंग निकालनी है मेरे को, तो मैं बहुत अच्छे तरीके से इसको अंदर की तरफ फोल्ड करूंगी। आप देख सकते हो कितनी बारीक पाइपिंग निकल रही है इसकी। इस तरीके से ये पाइपिंग कंप्लीट हो गई है और ये हमारा ब्लाउज भी रेडी हो गया है। Thank you guys for watching time. इस।